दुनिया में ऐसे लोगों की कमी नहीं जो अपने मूं में सोने या चांदी का तो छोड़ें, स्टील का चमच लेकर भी पैदा नहीं होते लेकिन वही लोग अपनी अंथक मेहनत, लगन और मकसद से मुखलिस होने की वज़ा से चमकतास सितारा बन जाते हैं ऐसे ही एक रोशन सितारे से हम आपको आज किस वीडियो में मिलवाएंगे दोस्तो आज कल हर क्रिक्ट लवर की जबान पर बस एक ही नाम है शानवाजधानी, शानवाजधानी, शानवाजधानी हम शानवास धानी के बारे में आपको वो कुछ बताएंगे जो आप पहले नहीं जानते होंगे दोस्तो वीडियो को मुकमल देखिएगा पर हमारे चैनल स्पारक ओफ एक्सिलेंस को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा बेल आइकोन को भी दबा दें तकि आप हमारी आने वली तमाम वीडियो से बाखबर रह सकें दोस्तो आज हम आपको बताएंगे शानवास धानी के कैसे खौप के बारे में जो वो बच्पन से देखते आ रहे हैं लेकिन सवाल ये है किसकी ताबीर उन्हें मिली या नहीं मिली ये जानने के लिए आपको वीडियो आखर तक देखना होगी शानवास धानी के बारे में शायद ही कोई ऐसा शक्स हो जो ना जानता हो लेकिन हम आपको आज बताएंगे शानवास धानी आखरस मुकाम तक कैसे पहुंचे शानवास धानी 5 अगस्त 1988 को सिंथ के जिला लारकाना के एक दूर अफटादा गाउं धानी में पैदा हुए गाउं में टेप बाल खेलते खेलते कैसे स्पीड स्टार बन गए किसी को मालूम ना हो सका वालिद की सخت मुखालफत के बावजूद शानवास धानी ने क्रिक्ट जारी रखी शानवास धानी के वालिद इन्हें सरकारी अफसर बनाना चाहते थे लेकिन जब वो पाकिस्तान अंडर 19 टीम में सेलेक्ट हुए तो इनके वालिद का गुसा कुछ कम हुआ वालिद की वफात के बाद धानी के बड़े भाई जो के पलीस में होते हैं ने इनकी मुकम्मत सरपरस्ती की उन्होंने इन्हें इस शर्फ पर खेलने की अजाज़त दी कि वो साथ में पढ़ाई भी जारी रखेंगे और धानी ने भाई से किया हुआ वादा पूरा किया और इसी दुरान बीकॉम भी कर लिया धानी की कौमी अंडर 19 टीम में सेलेक्शन का मामला भी काफी दिल्चस्प है धानी कहते हैं कि लारकाना क्रिकिट एस्सीयेशन के एक होदेदार खसुसी तोर पर इनका खेल देखने के लिए इनके गाउं आए वो इनकी गेम से इतना मतासिर हुए कि नहीं अंडर 19 के ट्रायल्स खेलने के लिए मदू किया घरीब काश्टकार के बेटे धानी के पास असवकत ना पहनने के लिए धंके जोगर्स थे और नहीं अच्छा जराबों का जोड़ा इन्हें एक दोस्त ने ये दोनों चीज़ें दी वो कलब क्रिकिट खेलते खेलते अंडर 19 डिस्ट्रिक्ट टीम में सेलेक्ट हुए और डिस्ट्रिक्ट अंडर 19 टॉर्नामेट खेला फिर शानवाज धानी ने पीछे मूर कर नहीं देखा PCB ने डिमेस्टी की नई टीमें बनाई तो शानवाज धानी सेंट 1st 11 में जगा बनाने में कामियाद रहे जहां वो उम्दा पर्फॉर्मेंस की बिदॉलत कौमी सेलेक्टर्स के नजर में आ गए धानी मेहनत करते गए और फिर वो PSL 2021 यानी PSL 6 में मुलतान सुल्टान्स की जानिप से इमर्जिन केटागरी में चुने गए इस वकट तक इनके क्रेडिट पर कोई इंटरनाशनल मैच नहीं था वो डिमेस्टिक का भी जादा तजर्बा नहीं रखते थे 50000 के करीब फॉलवर्वर्ज हैं शानन बाहिर की जाने वाली शरारतों को फो अपने ट्विटर हंडी पर शेयर करते रहते हैं शानवास धानी अपनी जमीनों पर चावल कपास और दीगर जरही इजनास काश्ट करते हैं उन्हें अपने गाउं की तसावीर मदाहों के साथ शेयर करना भी बहुत अच्छा लगता है शानवास धानी के दूसरे दोस्त का नाम है कारलोस ब्रेथवेट वेस्टर इंडीस के टॉप आल राउंडर भी हमेशा शानवास धानी की खूब होसला वजाई करते हैं और इन्हें अपना भाई करार देते हैं शानवास धानी हमत खूसले लगन और बलंद हमती की अजीम मिसाल हैं जिन्होंने कम वसाइल ना काफी सहूलियाद और गुर्बत का रोना नहीं रोया बलके तमाम नामसाइध हलात को अपने पाउं तले रोनते चले गए और आगे भड़ते चले गए और फिर उन्होंने इस खौब की ताबीर भी पाली कि जिसका उन्होंने हमेशा खौब देखा था जी हाँ वो खौब था पाकिस्तान की जानब से टेस्ट खेलना 22 साला शानवाजधानी का ये खौब उस वक्त पुरा हुआ जब उन्हें दोरा इंगलेंड और वेस्टर इंडीस के लिए कौमी क्रिक्ट टीम का हिस्सा बनाया गया ये किसी भी नाजवान खिलाडी का खौब होता है दोस्तो शानवाजधानी अपने इस खौब की ताबीर को यादगार बनाना चाहते हैं दोस्तो हमारी वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा जाते जाते हमारे चैनल स्पार्क ओफ एक्सिलेंट सबस्क्राइब करना और बेल आईकॉन को दबाना मत भूलिएगा चलते चलते हम आपको ये भी बता दें कि शानवाजधानी का बुर्ज लियो यनी असद है जिसका निशान शेर है चे फिट दो इंच कामत के शानवाजधानी शेर की तरह धारते वे मुखालिफ बले बाजों पर जपट पड़ते हैं विकेट हासल करने के बाद शानवाजधानी के जशन मनाने का अंदास सबको बहुत पसंदा रहा है जी तो दोस्तों वीडियो के आखर में हम शानवाजधानी को कहेंगे के वो वाके ही किसमत के धनी हैं वहीं हमें पाकिस्तान सुपर लीग कभी शुक्रिया दा करना चाहिए कि जिनके प्लाटफार्म से हर साल हमें शानवाजधानी जैसा बाकमाल टैलेंट मैसर हो रहा है